आपका स्वागत है आज हम वर्ग 5 के गनित के पार्ट गुना यानि मल्टिप्लिकेशन पर चर्चा करेंगे आए सबसे पहले हम एक रोचक गतिविधी करते हैं इसके लिए हम कुछ कमाची लेंगे बास के चाहे तो आप जाड़ू का सीख भी ले सकते हैं या साइकल का स्पोग भी ले के कर सकते हैं तो आप हमारे साथ साथ इस गतिविधी को करें एक उधारन लेते हैं 12 गुना 23 12 में हमारा तहाई में है 1 और एकाई में 2 तो हमने एक के लिए यहां 1 कमाची लिया 2 के लिए यहां पर दो लिया अब 23 का जो दहाई का 2 है यह हमने यहां लिया इसके उपर और यह तीन कमाची हमने यहां इकाई वाला लिया एक दो तीन अब हम क्या करते हैं यहां देखते हैं यह कटान कितने कटान हो रहे हैं एक दो तीन चार पांट छे यह हमने लिख लिया अब हम यह तिर्चा देखते हैं कितने कटान हुए यह ऐसे तो यहां से गिनते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ तो यहां हमने लिखा साथ अब यह कटान कितने हैं एक दो फिर से देखते हैं एक बार हमारा बारा था तो एक कमाची यहां लिया दो कमाची इस तरह तो यह एकाई वाला है यह दहाई वाला है थिक उसी तरह से 23 में यह दहाई वाला यहां लिये और एकाई वाला यहां अब यह जो कटान बिंदू है यह कमाची का उसको गिनते हैं तो यहां एक दो तीन चार पांट छे छे हमने लिखा और फिर ये तिर्चा कितना कटान हुआ है इसको लेते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और अब ये इधर से ले लिए अब ये बचा इस तरह से तो दो तो हमारा आगया कितना? दो सो चीहत्तर यानि बारगुना तेईस बराबर दो सो चीहत्तर है नव काफी रोशक गतीविदी ये? अब एक गतीविदी और करते हैं ताकि ये और ज्यादा स्पस्ट हो जाए इस बार हम ले रहे हैं एक सो बत्तिस गुना चोंतिस तो फिर से इसको सजाते हैं सबसे पहले इधर एक उसके बाद ये तीन एक दो तीन इसके बाद इधर दो अब इसमें कितना है? चोंतिस तो इधर लेंगे तीन एक दो ये तीन और इधर चार अब हम देखते हैं कटान बिंदू कितने हो रहे हैं? पिछ्टी वार की तरह? फिर हम इस तरब से लेते हैं तो ये कटान बिंदू कितना है? एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये हो गया आठ अब इसको लेते हैं इस तरह से तो ये कटान बिंदू हम गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यार बार तेरह चवद पंदरह सोल्द सत्रह अठारह तो यहां से यहां का ये जो तिर्चा कटान है ये हो गया अठारह अब ये पिर्चा देखते हैं ये कितना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह ये हो गया तेरह और अब ये बज़ गया एक दो तीन अब हम इधर दाहिन और से लिखना शुरू करते हैं आठ ये हमने लिया आठ इसके बाद अठारह है तो अठारह का हमने लिया आठ और एक हमारा जो है वो हासिल हो जाएगा ये आठ अठारह का आठ लिया एक हासिल हो गया और यह हासिल यहां जूड़ जा रहा है 13 में एक हासिल जूड़ गया 14 तो 14 का यह फिर हमने 1 वाला ले लिया 4 और अब यह एक हासिल फिर इधर आ गया बाइन वो तो यह स्तीन में जूड़ जा रहा है तो यह हो गया 4 अब हमारा 132 गुना 34 का क्या आ गया उत्तर 4488 है ने काफी रोचक तो इस गतिविधी को आप कुछ और प्रस्ण लेकर आप इसे करके देखे आईए अब हम कुछ उदारनों की सहता से गुना को समझते हैं पहला उदारन हम ले रहे है 382 गुना 34 इसे हम पहले कॉलम में सजाते हैं 382 गुना ये 34 यहां हम गौर करेंगे कि ये 4 इकाई है और 3 दहाई है 4 से गुना करने का अर्थ क्या होता है 4 से गुना करेंगे और इस 3 से गुना करने का अर्थ क्या हो गया चुकि ये इसका स्थानिय मान 30 है तो इस 3 से गुना करने का अर्थ हो गया कि यह 30 से गुना होगा तो पहले हम 4 से गुना करते हैं 4 दुना 8 4 एठे 32 का 2 आप भी अपने कॉपी में साथ साथ करते चलें हाथ में रहा 3 हासिल 4 तियाई 12 और 3 15 तो यहां हमने गुना किया 382 को 4 से अब हम इस 3 से गुना करेंगे अर्थाथ हम 382 का गुना करेंगे कितने से 30 से क्योंकि यह 3 जो है वास्तों में इसका स्थानिये बान है 30 तो चुकि पहले सबसे पहले यहां इकाई में सुनने है तो यहां पर हम इकाई में देंगे शुनने फर से इसको समझे यह तीन से गुना करने का अर्थ कुआ कि इस तीन के स्थानिये मान से हम गुना कर रहे हैं तो यहां 3 का स्थानिय मान है 30 तो यहां हम 382 को 30 से गुना कर रहे हैं चुकि यहां इकाई में सुनने है इसलिए यहां इकाई में सुनने हो जाएगा अब 3 से गुना करेंगे 3 दुना 6 3 अठे 24 का 4 हात में रहा 2 3 ते आई 9 और 2 11 अब इसे हम जोड़ेंगे इस लिखने में भी एक बहुत ध्यान रखने की चीज है कि इकाई के नीचे इकाई दाहाई के नीचे दाहाई और सैक्रे के नीचे सौक्रे और हजार के नीचे हजार इसी तरह से लिखना है अब इसे हम जोड़ेंगे आठ और सुल नहीं, आठ, दो और छे, आठ, पांच और चार, नौ, एक और एक, दो, और ये एक. अब एक और उधारन हम लेते हैं, ताकि ये और इसपस्ट हो जाए. ये है हमारा दूसरा, आठ, सो, अठ, तर, गुना, बाइस. तो फिर इसे हम कॉलम में सजाते हैं, आठ, सो, अठ, तर, गुना, बाइस. अब यहां हम देख रहे हैं, इस दो का स्थानी एमान है, दो, क्योंकि ये इकाई में है. लेकिन इस दो का स्थानी एमान है, बीस, क्योंकि ये दहाई में है. तो सबसे पहले हम इसको इकाई से गुना करेंगे, आठ, सो, अठ, तर, गुना, दो, इस दो से. दूसरी बाद हम आठ, सो, अठ, गुना, बीस, इस दो से दाहाई वाले, जिसका स्थानी एमान, बीस है. तो और इन दोनों को हम फिर जोर देते हैं, तो दो, अठ, सुल्ला का 6, हात में रहा 1, दो, सते, 14, और एक हासिल था, 15, हात में रहा 1, दो, अठ, सुल्ला, और एक, हासिल जोर देते हैं, तो 17. अब ये इकाई में सुनने है इसलिए यहां गुना इकाई में सुनने हो जाएगा और इसके बाद फिर जो आया था दो से गुना करके वही आएगा छे, पाँच, साथ और एक फिर मैं यहां याद दिला दे रहा हूँ कि लिखने में हमेशा साफधानी करेंगे कि इकाई के नीचे इकाई, दहाई के नीचे दहाई, सैकड़े के नीचे सैकड़े और हजार के नीचे हजार इसी तरह से आगे भी चलेगा अब इसे हम जोड देते हैं छे और सुन, छे, पाँच और छे, ग्यारा का एक, हाथ में रहा एक साथ और पांच बारा और एक तेरा हाथ में रहा एक साथ एक आठ और एक नौ और ये एक इन दो सवालों से काफी कुछ आप समझ गए होंगे अब एक और दूसरे तरह का प्रशन ले रहा हूँ ये है छेसो पच्चीस गुना दो सो तो ये छेसो पच्चीस गुना दो सो अब यहाँ देख रहे हैं कि इस दो सो में ये इकाई के जगय पर भी इकाई के स्थान पर भी सुनने है दाहाई के स्थान पर भी सुनने है और सैकड़े के स्थान पर दो है तो अगर हम इसको इस तरह से देखें तो छेसो पच्चीस गुना इकाई में सुनने छे सो पचीस गुना सुनने और ये छे सो पचीस गुना दो सो तो हम ये सुनने से गुना किये तो ये सुनने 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 फिर ये सुनने से करेंगे तो वही हो जाएगा सुनने सुनने अब दो सो से करना है तो यहां इकाई और दाहाई में सुनने है तो यहाँ इकाई में सुन, दहाई में सुन और फिर दो से गुना करेंगे तो दो पछे दस का सुनने हाथ में रहा 1, 2, 2 निये 4 और 1, 5 और 2 छक, 12 अब इसे हम जोड़ते हैं सुनने, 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 5, 2, 1 अब एक और चीज हम यहाँ पर गौर करेंगे 625 गुना दो तो यह कितना होता है दो पचे दस का शुन्य हाथ में रहा हासिल एक दो दुना चार और एक पांच और दो चार बारा दोनों में फर्क देखते हैं यहाँ 200 था तो क्या हुआ था? यहाँ 2 एक्स्ट्रा यहाँ सुन्या लिया जब 2 से हमने किया तो यह 1250 आया 200 से किये तो यह 1250 इसके बाद 2 सुन्या इससे हमें एक गुना का एक पैटर्ण भी मिलता है अगर अगर हमारे पास है 122 गुना एक सुन्या तो यह 122 का एक से गुना करेंगे 122 और जो सुन्या है वो हम यहाँ बैठा देते हैं यह पैटर्ण हमें मिल गया है आगर जब हम गुना करेंगे तो इस पैटर्ण का हम उप्योग करेंगे इस से क्या होगा हमारा जो समय है वो बचेगा और गुना संचिप्त हो जाएगा काफी जल्दी बन जाएगा तो इसको हमको ध्यान रखना है कि जब बाद में सुन्य होते हैं तो हमें सिर्फ सुन्य बैठा देना है जैसे एक और उदारन हम लेते हैं ये उदारन है 2782 गुना 100 ये प्रशन आपके अभ्यास के में दिये हुए है ये प्रशन अभ्यास के प्रशन है तो हम जब हम जानते हैं पहले भी पढ़ चुके हैं कि एक से जब गुना करेंगे तो उतना ही रह जाता है तो हम इसको 2782 को एक से गुना करते हैं 2782 एक से गुना कि ये तो उतना ही रह जाता है वही अज इसके बाद यहां कितना सुन्ने है दो सुन्ने तो हम दो सुन्ने यहां पर बैठा देते हैं तो इस pattern को हमें याद रखना है, इस pattern पर कई प्रस्न हो सकते हैं, आप खुद से भी इस तरह के प्रस्न बनाएं और इसे हल करें, अभ्यास के प्रस्न में भी इस तरह के कई प्रस्न दिये हुए हैं. अब एक और दूसरे तरह का प्रशन लेते हैं आपके अभ्यास के प्रस्ण में से ये प्रस्ण है दस घंटे में कितने सेकेंड होगे तो ये कुल सेकेंड बराबर तो पहले तो हम घंटे को बढ़लेंगे मिनट में तो एक घंटे में मिनट कितने होते हैं साट एक घंटे में साट मिनट होगे तो दस घंटे में कितना होगे दस गुना हो जाएंगे तो ये दस घंटे में मिनट होगे अब एक मिनट में कितने सेकेंड होते हैं साट तो इतने मिनट में कितने सेकेंड होगे गुना साट अब इसमें हम एक सौट कट जो अभी हमने पहले सीखा सुनने से गुना हम सुनने पर ध्यान नहीं देते हैं हम पर इसको गुना करते हैं 6 गुना 6 36 गुना 1 36 अब इसमें सुनने कितने है 1 2 3 हम यहां बैठा लेते हैं 1 2 3 तो कुल सेकेंड हो गये इतने आसा ये इसपस्ट हो गया होगा एक और उधारन ले लेते हैं एक मीटर कपड़ा का मुले 78 रुप्या है 415 मीटर कपड़े का मुले क्या होगा तो यहां हमें क्या करना पड़ेगा एक मीटर कपड़े का मुले हमें दिया हुआ है 78 रुप्या है और हमें 415 मीटर कपड़े का मुले निकालना है तो निशित रुप से यहां हमें गुना करना है किस से किस को करेंगे 415 गुना 78 तो यहां हम गुना करेंगे पलिस आठ से गुना करेंगे 8 पचे 40 का सुन्ने और हाथ में हासिल रहा 4, 8, 1 का 8 और 4, 12 का 2 हाथ में रहा हासिल 1 8 चोके 32 और एक 30 अब हमें 7 से करना है यानि 70 से करना है क्योंकि 7 का स्थानिय मान 70 है तो सबसे पहले हम यहां पर एक सुन्ने बैठा देंगे चुकि यह 70 है यह 7 का स्थानिय मान 70 है इसलिए पहले हम यहां सुन्ने बैठाएंगे अब हम इस 7 से गुना करेंगे 7 पचे 35 का 5 हाथ में रहा 3 साथ एका 7 और 3 दस का सुन्ने हाथ में रहा 1 7 चुक 28 और 1 29 सुन्य और सुन्य सुन्य पाँच और 2 साथ तीन और सुन्य 39 और 3 12 का 2 हाँप मेरा 1 और 2 और 1 तीन तो यहाँ फिर से मैं एक चीज दोरा दे रहा हूं यह गुणा हुआ 415 गुणा 8 यहाँ और यहां गुना हुआ 415 गुना 70 का और इन दोनों को गुना करके हमने जोड़ दिया इसलिए कुल कपड़े का मुल्य ये हो गया तीन दो तीन साथ सुने यानि 32,370 रुपे आसा है कि आज जो हमने पढ़ा गुना या आपको समझ में आ गया होगा अब आपके अभ्यास में जितने प्रशन दिये हुए हैं सभी प्रशनों को आप बनाएं और कहीं दिक्कत होने पर अपने सिक्षक से संपर्क करें धन्यवाद